नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि k zpto soap का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, k zpto soap को कैसे लगाना चाहिए और k zpto soap की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि k zpto soap को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। k zpto soap एक एंटीफंगल दवा है। k zpto soap का उपयोग त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर, त्वचा पर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर और सिर की त्वचा में डैंड्रफ होने पर k zpto soap का उपयोग किया जाता है। त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली, त्वचा में जख्म और त्वचा का सूखी पपड़ी बनकर उतरना आदि लक्षण त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर दिखाई देने लगते हैं। और सिर में डैंड्रफ की समस्या होने पर सिर की त्वचा से सफ़ेद रंग की सूखी पपड़ी उतरने लगती है और डैंड्रफ की वजह से बाल कमजोर होकर गिरने लगते हैं। k zpto soap त्वचा के फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन और सिर में डैंड्रफ को ठीक करने में मदद करती है और फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन व डैंड्रफ को होने से रोकने में मदद करती है। Side Effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में k zpto soap की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में k zpto soap की वजह से त्वचा में जलन, खुजली, त्वचा में रेडनेस, सूजन, बालों में सूखापन होना, बालों का पतला होना और त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है। अगर किसी व्यक्ति को k zpto soap को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज खुजली, जलन, त्वचा पर सूजन, त्वचा पर रेडनेस, त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर सुई चुभने जैसी संवेदना होती है तो ऐसे व्यक्तियों को k zpto soap को नहीं लगाना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि k zpto soap को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। k zpto soap को लगाने से पहले आपको अपनी त्वचा को पानी से अच्छी तरह से भिगो लेना चाहिए। उसके बाद k zpto soap को अच्छी तरह से प्रभावित एरिया पर लगाना चाहिए। k zpto soap के अच्छी तरह झाग बनने के बाद k zpto soap को दो मिनट से लेकर तीन मिनट तक त्वचा पर लगाकर छोड़ देना चाहिए और उसके बाद k zpto soap को पानी की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि k zpto soap को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। k zpto soap को नॉर्मल साबुन की तरह लंबे समय तक नहीं लगाना चाहिए। k zpto soap को लगातार चार सप्ताह से अधिक लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है। k zpto soap को आँख, नाक और मुंह के किनारों के पास लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है। यदि गलती से k zpto soap आंख, नाक या मुंह में चला जाता है तो आपको k zpto soap को तुरंत ही पानी की मदद से धो लेना चाहिए। त्वचा पर कोई घाव होने पर या त्वचा पर कोई चोट लगने पर k zpto soap का उपयोग करना रिकमेंडेड नहीं होता है। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए k zpto soap को लगाना रिकमेंडेड नहीं है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए k zpto soap को लगाना सुरक्षित है। इसलिए डॉक्टर जरूरत पड़ने पर स्तनपान करा रही महिलाओं को k zpto soap को लगाने की सलाह दे सकता है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका k zpto soap से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।